हमारे देश के विकास के दृष्टि से और किसान का कल्याण हो, उस दृष्टि से land acquisition act में कुछ अमेंडमेंट्स करके हमने ऑर्डिनेंस निकाला था। इसको पार्लियामेंट ने मंजूरी दी थी, पर राज्यसभा में केवल इस देश के विकास को विरोध करने के लिए इस ऑर्डिनेंस को विरोध किया गया और कुछ नेताओं ने और कुछ पार्टियों ने किसानों को भड़काने की कोशिश की। प्रधानमंत्री ने आज जाहिर किया है कि 31 अगस्त को इस ऑर्डिनेंस की जो समय सीमा है वो समाप्त हो रही है और नया ऑर्डिनेंस अब सरकार नहीं निकालेगी। और उसके साथ साथ जो 13 महत्वपूर्ण बिंदु थे जिसके ऊपर जो देश और किसानों के हितों में थी, उसमें केवल एक साल के लिए एग्जम्पशन था, उसके लिए भी नियमों के अधीन रहकर उसकी अधिसूचना निकालने का निर्णय हुआ है। प्रधानमंत्री जी ने बार बार संसद में, संसद के बाहर ये बात कही थी कि land acquisition के मुद्दे पर हम खुले रूप से चर्चा करने के लिए तैयार हैं। विपक्ष के कोई भी सुझाव होंगे तो सुझाव स्वीकारने के लिए तैयार है। इतना ही नहीं तो नीति आयोग की मीटिंग में उन्होंने सभी मुख्यमंत्रियों को आमंत्रित किया था और इस विषय पर पूरा देश एक राय तय करे, इसलिए सब मुख्यमंत्रियों को आह्वान भी किया था। इसमें लगातार राजनीति करने की कोशिश कुछ पार्टी और कुछ नेताओं ने की है। प्रधानमंत्री का आज का निर्णय ये बहुत महत्वपूर्ण है कि हमारे जो मुख्यमंत्री हैं, जो फेडरल कैरेक्टर है हमारे संविधान का, और हमारे मुख्यमंत्रियों ने जो प्रधानमंत्री के पास मांग की थी कि ये जो निर्णय है ये करने का अधिकार कॉन्करेंट लिस्ट में होने के कारण हमको है। प्रधानमंत्री जी ने फेडरल कैरेक्टर को देखते हुए उनके सबकी मांगों पर सहमति भी दर्शाई और उसके साथ साथ उन्होंने इसमें राजनीति खेलने वाले जो पार्टियां थी, नेताओं थे, उनको एक प्रकार से एक्सपोज कर दिया है। अब ये पार्लियामेंट में जाने की अब कोई आवश्यकता नहीं है, क्योंकि ये ऑर्डिनेंस अभी लैप्स हो जाएगा और जो आवश्यक थे उसमें सुधार करने थे वो भी हो गए हैं। और मुझे लगता है कि देश के विकास के दृष्टि से भारतीय जनता पार्टी और प्रधानमंत्री हर समय गांव, गरीब, मजदूर, किसानों के समर्थन में रहे। प्रधानमंत्री की साफ बात होने के कारण, जो मन की बात में उन्होंने कहा उसके कारण एक प्रकार से किसानों को गुमराह करने वाली जो पार्टियां थी, लीडर थे, वो एक्सपोज हो गए हैं और किसानों के मन में किसी प्रकार की गलतफहमी नहीं रहेगी। उनका निर्णय भी इस देश के किसानों को एक बहुत बड़े प्रकार से समाधान देने वाला है और उन्होंने जो कटिबद्धता बताई है कि आगे भी हम किसानों के हितों में काम करेंगे और किसान किसी भी फोर्सेस के द्वारा मिसगाइड नहीं होने चाहिए। किसी प्रकार से राजनीतिक स्वार्थों के लिए मुख्यमंत्रियों के द्वारा एक भूमिका रखना मीटिंग में एक बात कहना और राजनीति में दूसरी भूमिका रखना, ये जो नीतियां कुछ पार्टी और नेताओं की थी वो पूरी तरह से समाप्त हुई है।